आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं नीलेश और इस वीडियो कोर्स में हम सीखेंगे कि हिंदी नामों की अंग्रेजी में या इंग्लिश में स्पेलिंग किस प्रकार से लिखते हैं और पढ़ते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले देखेंगे कि हिंदी अक्षरों के लिए इंग्लिश के कौन से अक्षर आते हैं। यदि आपको याद नहीं है तो आप वीडियो को पॉज करके, वीडियो को रोक के आप इन्हें याद कर लीजिए, पढ़ लीजिए। यदि आपको इंग्लिश के अक्षर भी नहीं मालूम है तो आप चैनल पे प्लेलिस्ट में जाके कोर्स देख लीजिए इंग्लिश अक्षर सीखे वाला और इंग्लिश के अक्षर पढ़ना सीख लीजिए।
यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएंगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी।
तो यहाँ पे हम देखेंगे कि हिंदी के जो अक्षर हैं और हिंदी की जो मात्राएं हैं उनके लिए इंग्लिश के हम कौन से अक्षर लिखते हैं। तो यदि आपको थोड़ा याद है तो इसे दोबारा रिवाइज कर लीजिए, एक बार देख लीजिए, फिर हम हिंदी नामों को इंग्लिश में लिखना सीखेंगे। मैं वीडियो को जल्दी जल्दी आगे बढ़ाता हूँ, तो आइए रिवाइज करते हैं। तो यहाँ पर क्र प्र मतलब अक्षरों में र की रेफ वाले हैं, तो र की रेफ वाले अक्षर के साथ जब कोई मात्रा नहीं होती है तो वहाँ पे अ का स्वर होता है, इसलिए यहाँ पे सभी जगह ए लिखा हुआ है। जब इनके साथ कोई मात्रा होगी तो हम ए नहीं लिखेंगे। तो आइए अब हम अंग्रेजी में हिंदी नामों की स्पेलिंग बनाना सीखेंगे। पहला नाम आपको दिख रहा है जिसका पहला अक्षर है द। तो सबसे पहले हम द के लिए लिखेंगे इंग्लिश का अक्षर, तो द के लिए लिखते हैं हम डी। तो द के लिए डी भी आता है और ड के लिए भी डी ही आता है या लिखते हैं। द के साथ अ का स्वर हो रहा है, अ का उच्चारण होता है, तो कुछ अक्षरों में जब मात्रा नहीं होती है तो वहाँ पे अ का स्वर होता है, अ की ध्वनि आती है, तो वहाँ पर हम अ के स्वर के लिखते हैं ए, और ए हम आ की मात्रा के लिए भी लिखते हैं। फिर है सी, परंतु सी के ऊपर है र की रेफ और इस र की रेफ का उच्चारण पहले होता है, हम बोलते पहले हैं दर सिल, तो र का उच्चारण पहले हुआ, तो उस र की रेफ के लिए हम लिखेंगे पहले आर। फिर जो सी है उसमें स के लिखते हैं हम एस एच, छोटी ई की मात्रा के लिए आई। फिर है ल, तो ल के लिए एल।
आपको याद रखना है कि जो भी अंतिम अक्षर होता है उसके साथ अ के स्वर के लिए ए नहीं लिखेंगे। केवल कुछ ही नामों में जब अंतिम अक्षर य होता है तो उसके लिए वाई लिखते हैं, उसके साथ अ का उच्चारण होता है तो वहाँ पे ए लिखते हैं। अगला नाम, पहला अक्षर न, तो न के लिए इंग्लिश का अक्षर एन, न के साथ अ का स्वर है इसलिए ए। फिर है गी, तो ग के लिए जी, बड़ी ई की मात्रा है तो लिखेंगे डबल ई। फिर है ना, तो न के लिए एन, आ की मात्रा के लिए ए। न गी ना। अगला नाम, पहला अक्षर रू, तो यहाँ है र, र के लिए लिखते हैं आर, छोटा ऊ की मात्रा है र में तो इसके लिए यू. फिर है आधा ख, तो कोई भी अक्षर आधा हो या पूरा हो हम इंग्लिश के अक्षर वही लिखते हैं जो पूरे के लिए लिखते हैं। तो पूरे के लिए भी के एच आता है तो आधे के लिए भी हम के एच ही लिखेंगे, परंतु आधे के साथ अ का उच्चारण नहीं होगा। फिर है सा, तो स के लिए एस, आ की मात्रा के लिए ए। फिर है ना, तो न के लिए एन, आ की मात्रा के लिए ए। रुक सा ना। अगला नाम, पहला अक्षर ने, तो ने में न के लिए एन, नाम का पहला अक्षर हमेशा कैपिटल लिखते हैं चाहे कहीं भी लिखें। फिर है ए की मात्रा न में तो इसके लिए ई। फिर है क, क के लिए के। फिर लिखा है च, च के लिए सी एच, अम की बिंदी है तो इसके लिए हम लिखेंगे ए एन, या फिर इसको ऐसा भी समझ सकते हैं च है, च के साथ अ का स्वर इसलिए ए और बिंदी के लिए एन। फिर है द, तो द के लिए लिखते हैं हम डी। ने क चन द. अगला नाम, पहला अक्षर यो, तो य के लिए वाई, ओ की मात्रा है तो ओ। फिर है गे, तो ग के लिए जी, ए की मात्रा के लिए ई। फिर आधा स, तो अक्षर आधा या पूरा वही आएगा आपका एस एच। फिर है व, तो व के लिए यहाँ पे हम लिखेंगे डब्ल्यू, अ का स्वर है, अ की ध्वनि है इसलिए ए। फिर है र, तो र के लिए आर, तो व के लिए वी और डब्ल्यू दोनों लिखते हैं, परंतु जब व के साथ कोई मात्रा नहीं होती है तो उसके लिए हम कुछ नामों में डब्ल्यू भी लिखते हैं। यो गे स्व र। अगला नाम पृथ्वी, तो ये है आपका प और इसमें री की मात्रा, तो प के लिए इंग्लिश का अक्षर पी। यहाँ पे प में जो र ऋषि की जो मात्रा है या री की जो मात्रा है उसके लिए हम लिखते हैं आर आई। फिर है आधा थ, तो इसके लिए टी एच। फिर है वी, तो व के लिए वी बड़ी ई की मात्रा है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे डबल ई। तो यहाँ पे नाम में व में बड़ी ई की मात्रा है जो कि आखिरी में है, इसलिए आपको इंग्लिश में इस डबल ई की जगह पे आपको आई भी लिखा हुआ मिलता है। तो इंग्लिश में कुछ नाम ऐसे भी है कि लोग हिंदी में बड़ी ई की मात्रा लगाते हैं, परंतु इंग्लिश में बड़ी ई की मात्रा के लिए भी आई ही लिखते हैं। तो दोनों ही चीज़ सही है। प्री थ वी. अगला नाम, पहला अक्षर वी, वी में व के लिए वी, छोटी ई की मात्रा के लिए आई। फिर है क्रा, तो क्र के लिए के आर, आ के मात्रा के लिए ए। फिर है आधा न, तो आधे न के लिए एन, आधा न हो या बिंदी हो एन ही लिखते हैं। फिर है आपका त, त के लिए टी, विक्रांत।
यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएँगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएँगे। इन वीडियो को क्रम से देखें और घर बैठे सीखें। यदि आप इसी प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बनने वाली बेल बटन को क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे आपको आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहेंगे और आप सीखते रहेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ क्लिक करके लाइक करें, इस बटन पर क्लिक करके दोस्तों के साथ शेयर करें, आप भी सीखें, सभी सीखें। Thank you for watching.